रानी की वाओ, yes friends, पोरानिक अन एत्यासिक वेश्विक सांस्कृतिक विरासत एना विष्याज आपने बात करवाने छे, I am sure के तमने आप पाट खुबच गम शे, अने खुबच अगर तेनो पाट छे, but before that, छो तमने आमारे चनल सब्सक्राइब न करी होई, तो please, सब्सक्राइब पूरवाने लिजुकेशन, maximum लोग कोने शेर करो, like करो और comments करो, yes friends, so let's begin with the first line, रानी की वाव, the step file is an approved site on the world heritage, रानी वाव जेचलिक रान की वाव, ए वेश्विक सांस्कृतिक वीरासत तरीक मंजूर थेलू, स्थान्ज, yes friends, it was declared by UNESCO at the world heritage committee, आज ये वीरासत छे, UNESCO नी वेश्विक संस्कृति समीती द्वारा, ते जाहरात अतोदो जाहर करवा मां आवियो हतू, UNESCO has recognized this masterpiece as an exceptional example of water management system, UNESCO जे छे, एना द्वारा कलाकारी गिरी जे छे, एना उतक्रुष्ट स्थापत्य ने, जल संचालन पद्दतिना एक असाधरन नमूना तरीके मान्यता आपामा आवियो, It is a wonderful sample of technological development for utilizing groundwater resources in a single structure. What it says, friends, कि आजे उतक्रुष्ट स्थापत्य छेते, एने, एक असाधरन नमूना तरीके मान्यता तो आपामा आवियो छे, एने साथे साथे, एकज स्थापत्य मा संग्रह करेला पाणी ना उपयोग माटे तंत्र ग्नान ना विकास नो अधबुद नमूनो छे, अने, एक विशाल विस्तारनू ना ना भागो मा विबाजन करिने, कलात्म क्रितरजू करवामा अत्वदो रजू करवानू पन आयक अनन्य उदाहरने छे, दरेक जोना रलके मुलाकातियो माटे राणी नी वाव खुबज आकरशक छे, अया तम्य चित्रमा राणी नी वाव नू चित्र जूश को छो, Yes, friends, Queen Udayamati, the widow of King Bhimdev I. constructed this vow between 1022 A.D. and 1063 A.D. राणी की वाव has become one of the most popular place to visit in Gujarat. Friends, मात्र पाटन ना पटोला ज नहीं, परंतु आ वाव जे छे, ए राजा भीमदेव प्रतम नी पत्नी राणी उदे मतिये, 1022 अने 1063 A.D. दर्मियान बंधावी हती, अने राणी नी वाव गुजरात मा जोवालाइक स्थरलोमा सोथी लोग प्रिया स्थरल छे. जे मापड़ वाद करिये प्रमाणे के पाटन ना पटोला सिवाई पन आपने एक स्थाप बत्ते छे, जे लोको जोवा माटे आवे छे. King Bhimdev I. Belong to the Solanki dynasty of Anilward Paton. Yes, friends, अन ही लोगा पाटन लेका इतरा जे पाटन छे, ना सोलंकी राजवन्षना हता. After his death, लेके तेमना मृत्युबाद, उदेमती took up the project for solving the problem of water, scarcity faced by the people of Paton. Unfortunately, the queen also died before the completion of this structure. In the world of architecture, her beautiful idea has received immense appreciation. What it says, friends, कि आजे कंस्रक्षन छे, अन ही लवाड पाटन ना जे सोलंकी राजवन्षना राजा हता, तेना मृत्ति बाद पाटन नी प्रजा माटे पाणी नी अच्छतनी समस्यानों उकेल लावा माटे, राणी उदे मती ये, आयोजना हाथ दरी, पन कम नसी बे आ स्थापते नी रचना नी समाप्ती पहला जे, राणी नु पन अवसान थे उ, स्थापते नी दुन्या मा तेमनी आ कल्पना नी खुबज प्रशन सा थाए, ये बे जोड नमूनो अदबूद नमूनो के शकाये विया, structure छे, राणी नी वाव, क्विन्स स्थापफल और राणी की वाव, is a seven-story structure, आज ये structure छे, राणी नी वाव, साथ मारनू स्थापते छे, this east-facing स्थापफल is 64 meters long, 20 meters wide and 27 meters deep. Each structure, passage, pillar and pavilion in this magnificent structure has enchanting carving on its side walls there are around 800 sculptures. Friends, आसों के छे, के राणी नी वाव जे छे, आम तो साथ मारनू स्थापते छे, आ पूर्व भिमुख, लेके पूर्व दिशा तरफ नू जेनू मुख छे एवू, वाव, 64 meters लामी छे, 20 meters पहडी, अने 27 meters उंडी छे, आ भविय स्थापत्य मां दरेक शिल्प कुरूती, मार्ग, स्थम्प अने मंडप पर, मंत्र मुखद करे दे, ते वी कोतर नी छे, तेनी दिवालो पर, लगबग 800 जेटली, शिल्प कुरूतियो पण, कंडारवा मां आवी छे, ते शिल्प कुरूतियो एनी जे दिवालो छे, एना पर पण छे, तमें एबानी हार इशो कोचो फ्रेंद्स, दूए नेक्स परेग्राफ, देर आर नेरली 400 बिक स्कुप्चुर्स अफ दिवें गोड़्स अन गोड़्से इन दुवाव अध प्रेज्ट, इस नंबर्स वुड़ हाव बिन मैनी मोर, इन पास्ट, इन इस ओरिजिनल स्ट्क्चर, सुगेचे फ्रेंद्स, के आजे आ वाव मां विविद देवी देवतावनी आश्रे, 400 शिल्प गुरूतियो छे, जो के भुद्कार मा मुड़ स्थापत्यमा आसंख्या घणी वदारे होई शकेच, यो एक अनुमान लगाव मावच, स्था 5. एक पीनल Пज़ र वाव्ज देवी लाव ऑत्र वाव कर देवीक, पीनली विवर भुवर बुत्वड़ाद кихन वावाव स्थाप्स्याствоर्फीं थे लावरू रंश्वारे, दे डिस्प्ले स्प्लेंड आर्टिस्टिक मार्वेल अन्दी स्टोन्स वट इट सेज फैंड्स अले गे चेके दरेक माल उपर आम जो जुवाज ये तो आस्था पते मां बुद्काल मां गणी वतारे जे मुर्तियों चे वोश केचे परंतु दरेक माल पर शिल्प कृतियों अने दिवालो पर करेली कोतरणीनु सोंदर्य मानवा माटे मुलाकातियों माटे एक साकडी परसाल पण छे वाव ना संबो पन आम अपवाद न थी तेस संबो पर पन भव्य कलात्मक शेष्टता दर्शावे छे अने ए जे दिवालो छे एपन सरस्मेने कोतरनी काम थी कंडारवामा आवे छे मित्रो In fact, the Vav is solely dedicated to Vishnu One can find Vishnu in different shapes and postures खरेकर तो आ Vav जे छे एक खास भगवान Vishnu ने अरपन करवामा आवे छे तमें Vishnu ना विविद रूप अलेके छे आकार आपया छे अने मुद्रा हो जे छे ये तमें आजे राणी नी वाव छे यहमा अलग-अलग जिग्याए अलग-अलग स्थाने जोईश्यको छे What it says next? After Vishnu, next important stage is of पार्वती मतलब के Vishnu भगवान जे छे एना बाद विजी महत्वनी मूर्ती पार्वती नी छे Yes men, nearly 15 galleries have the sculptures of पार्वती 12 statues of goddess Gauri together at the same place are rarely found anywhere The Sun Temple of Madera has it This vow has also all the 12 statues of Gauri Namely, सुखे चे, friends, कि आजे मूर्ती ओछे एमा भगवान विश्णू पछी चो बिजी महत्वनी मूर्ती होतो ए पार्वती जी नी छे लग-बग 15 gallery, gallery लेके पेलू परसाड हो एनी वाद चे, friends ए परसाड मा पार्वती जी नी शिल्प कुरूती ओछे गौरी मातानी 12 मूर्ती ओएक साथे 11 स्थळे भाग्येज जुआ मले छे जे मोडे राना सुर्य मंदिर मा पण जुआ मले छे आ वाव मा गौरी नी बदी जुआर मूर्ती ओछे जे बारे बार जे मूर्ती ओछे, friends इना नामांका नहीं आपे आचे आपड़े ए जुए उमा, पार्वती, पछे गौरी, ललीता, श्रिया, कृष्णा, महेश्वरी, रंबा, सावित्री, त्रिसिंदा, तोर्तल, और त्रिपूरा अब दा जे नाम तमने आपे आचे, friends, फरिवार कोचू, खास अदराग जो उमा, पार्वती, गौरी, ललीता, श्रिया, कृष्णा, महेश्वरी, रंबा, सावित्री, त्रिसंदा, तोर्तल, अनित्रिपूरा अब दा नाम जे, आ उपरांत, that means besides there are many statues of gods and goddesses such as Ganesha, Agni, Vayu, Surya, Bhero, Chamunda, Brahma, Indra, Indrani, Vaishnavi, Varahi, अलगेर, वगेर, देवी, अत्वातो, देव देवताओ नी अनेक मुर्तिवो छे आते, चित्र तमें नी चे जुएशो कोचे, friends, अलग लग गौद और गौद इस चित्र चे आपया चे या, यस, here it is, अगल नो परिग्राप अपर जी ये, friends, अगल नो परिग्राप जे चे एक खुबच इंपोर्ट चे, लेहूं पहला आखोज परिग्राप जे ने रिडाउट करी जाओ चुए, अने पचे तमने ये परिग्राप जे चे ए फरिवार तू दे लाइन सम्जावानो परिग्राप जे तो प्रिग्राप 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 जे तो the statue of sun in form of tapasvi, the statue of Shiva with beads in his hand, the statue of Parshurama with soft and gentle expression, rather having hard and stern look, etc. What it says, friends? Some of the sculpture display contemporary life, folktales, animal, and human instinct, etc. What it says, friends? Nearly 300 statues of apsara, the sculptures presented a vast range of emotions and feelings on the faces of the apsaras. They display variety of different moods and situations. 300 मुर्तियों छे, शिल्पियों ए अपसाराना मोँ पर मनोभाव औने सम्वेद नाओ ना विशाल फलक दर्शावया छे, ते मुर्तियों जुदा जुदा मिजाज औने परिस्तियों नी विवित्ता दर्शावये छे, औने ए जे छे, एनों description जे खुब सरस्रिते, एना चैरा पर एना expression मा, ते में जोई शोको छो, औने ए description नी साथे साथे, ए जे emotions छे, जे feelings छे, ए पने मा, सपस्ट पने दर्शावये छे, औने एनों जे विविवरान जे छे, ए मा, खुब सरस्रिते आगल, दर्शावये छे, जुदा ने नेक्स परिग्राफ हैं, Most of them present Vishnu in 10 different avutara's, the most attractive sculptures are those of Vara, Vaman, Narsima, Ram, Kalki and Mahisa Surmadani, Yes, the apsara with 16 different makeup style add to the grace of this unmatched structure, the step well also focuses on the holiness of water and its great significance in Indian culture, Friends, आपे एक आप खुबा जगरते हैं हो छे, फरिवार खास समझो, के मोट्टा भागनी जी शिल्प कुरुती हो छे, ए विश्णू ने तेमना 10 अवतार जे छे, एमा दर्शावे छे, अने एमा पन जे खुबाज आकर्शित होई एवी जे मुर्टियों आपड़े गणिये, तो वराह, वामन, नरसी, राम, कलकी अने महिशासुर मर्दीनी जे चे मुर्टियों छे, शिल्प कुरुतियों छे, ए सोथी आकर्शक छे, अने सोल, विविद शुंगार, शेली, साथी नी आ अपसराओनी मुर्टियों जे छे, आ विरल स्थाप पत्यना आकर्शन अने महक तामा उमेरों करे छे, जे 16 different makeup style sculptures मुर्टियों एनी वाद छे, फ्रेंड्स, अने साथे सुके छे, के आ वाव जे छे ए पाणी नी पवित्रता अने भारतिया संस्कृति मा तेना महत्व परधान क्रेंदित करे छे, Yes, friend, let's see the next paragraph, this is the last two paragraphs, and again these are two importants, दो वाव is the most developed, elaborated, elaborate and ornamented example of submerged architecture, थोड़ा आगराश अब दो छे, जो ये ने द्यान से समझो, के आ वाव जे छे, ए एनु जे जिनवट पूर्वक नू काम जे छे, ए क्यू छे, ए एनी वाद कर री छे, फरीवार नू आखो पेरिग्राफ जे चे वाचू छू, फरीवार आज लाइनी वाचू जे आंते सामबल जे, करको डिवार, बेर्षण दोप्ता न खिर में, तोधल यू लाइनलकर को ढATHANे खे नाजाक, कि यी झालवो की वाचू इचंप्नब हात्या के लाचका औरोग् آपथ, panels of sculptures it lay buried under the mud due to flood first and then vanishing of the river Saraswati it was hidden under the layers of silt of almost seven centuries the archaeologist or ash of the for you are some of the the archaeological survey of India that is ASI took great care to preserve these structures a paragraph for the war with them are on the first of all of the first of all of the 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 पूर्वक रचेला अने अलंक्रुत सापद्यनु उदाहरन छे। ते भारतमा वावना विकासनी गौरव गाथा छे। आ विशाल वावनी रचना अट पटी छे। तेमा शिल्प कृतियों नी अलंक्रुत तक्तियों छे। पहला पूर्णे कारणे अने त्यार बाद सरस्वती नदीना सुकाई जवा थी। आवाव कदाच नीचे दटायली रहली हती। अथो दटायली रही हती। लगबग सात सो वर्ष सुधी तो कादवमा दटायली रही। परन्तु भारत ना पुरातत्व विवागे अ स्थापत ने सुरक्षत राखवा माटे तिने खुबज काल जीरी रिचे अने पची। In February 2013, ASI nominated the SWAV for the World Heritage Site. With the excellent teamwork by the ASI and State Government of Gujarat, it got recognized or recognition by the UNESCO. Yes friends, so this was the wonderful chapter. परन्तु आपड़ा जे शिल्पिकार हो जे छे अने आपड़ा जे टेलेंटेड मान सो ए समय ना जे छे त्यारे पन आभी अदबुत रजनाकारी हाती। And hats up to you, ASI करन के ए जे टीम छे आखी, Archaeological Survey of India. जो एमने आखिया जे स्थापत्य छे, एने जमीन माथी एक्दम जिन्वट पूर्वक साफ सफाई करी ने बाहर न काडी होद। तो कदाज आजे आपने आ राणी नी वाव जे छे, एने बुषे कल्पना आज मात्रे करी शकता होद। परन्तु हवे, because of this ASI, आपने एने निहाली शक्किये छे, एनी बुलाकात लेई शक्किये छे, अने एक गर्व अनुभव शक्किये छे। Yes, friends, so this is the lovely chapter राणी की वाव, I hope के तमने खुब सरर ताती समझायू हशे, चाता पन कोई पन वस्तु तु तमने टफ लागे तो तमने comment box माला की ने सवाल पूछी शक्कोच, तेंक्यू सौम